सरवांग समता की उपयोगिता युसेज अब कंग्रुएंसी सरवांग सम आकरितियों वह सरवांग समता का उपयोग हमारे वास्तिविक जीवन में तो होता ही है साथ ही साथ इंजिनेरिंग के शेत्रों में भी पुलों, भोवनों और टावरों के निर्मान में भी सरवांग समता दिखाए पड़ती है हमने इस अध्याय में क्या सीखा? एक बर इस पर नदर डालें, आएए एक, जैमिती आकरितियां सरवांग सम होती है, यदि उनके आकार वव माफ समान हो दो, समान तरिज्याओं के दो वरित सरवांग सम होते है तीन, दो वर्ग सरवांग सम होते हैं, यदि उनके भुजाओं की माफ समान होती है चार। दो त्रभुच सरवांग सम होते हैं जब उनके शिर्सों की संगतता इस प्रकार हो कि उनकी संगत भुझाएं वह संगत कोड समान हो पाँच यदि एक त्रिभुच की दो भुजाएं और बीच का कोण दूसरे त्रिभुच की दो संगत भुजाओं और बीच की कोण के बराबर हो तो दोनों त्रिभुच सरवांग सम होते हैं इसे हम साइड एंगल साइड के नाम से जानते हैं च्छे, यदि एक त्रिभुच के दो कोण और बीच की भुजा, दूसरे त्रिभुच के संगत दो कोणों और बीच की भुजा के बराबर हो, तो भी दोनों त्रिभुच सर्वांग सम होते हैं। इसे हम angle, side, angle के नाम से पहचानते हैं। साथ, यदि एक त्रिभुच के दो कोण और एक भुजा, दूसरे त्रिभुच के दो कोणों और संगत भुजा के बराबर हो, तो त्रिभुच सर्वांग सम होते हैं। इन्हें हम angle, angle, side के नाम से पहचानते हैं। 8. त्रिभुच के बराबर कोणों के संब्मुक भुजाएं बराबर होते हैं। 10. दो त्रिभुजों में यदि एक त्रिभुज की तीन भुजाएं दूसरे त्रिभुज की संगत भुजाओं के बराबर हो तो भी वे त्रिभुज सरवांग सम होते हैं 11. यदि दो समकौन त्रिभुजों में एक त्रिभुज का कर्ण वह एक भुजा दूसरे त्रिभुज के कर्ण और एक भुजा के बराबर हो तो त्रिभुज सरवांग सम होते हैं इसे हम राइट एंगल, हैपोटेनियस और साइड के नाम से पुकारते हैं 12. किसी त्रिभुज में बड़ी भुजा का सम्मुग कौन बड़ा होता है। 13. किसी त्रिभुज में बड़े कौन की सम्मुग भुजा बड़ी होती है। 14. किसी त्रिभुज में दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होता है। 15. किसी संभाहु त्रिभुज का प्रत्य कोण साथ हंश का होता है। 16. यदि त्रिभुज A, B, C और त्रिभुज P, Q, R सर्वांगसम हैं तो इसे इस प्रकार लिखते हैं। त्रिभुज A, B, C, सर्वांगसम, त्रिभुज P, Q, R 17. सर्वांगसम त्रिभुज के संगत अव्यो या भाग या अंग को सत्रिसभ यानि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग या C, P, C, T यानि corresponding part आप congruent triangle से प्रदर्शित करते हैं।